नमस्कार नहीं welcome you world affairs, मैं हूं prashant dhawan. Now USA में आज के समय कई लोग गुस्सा है इस बात को लेकर कि इनकी सरकार 200 मिलियन डॉलर पाकिस्तान को देगी और जो रीजन है ना, ये सुन के कई लोग हंस रहे हैं, कई लोग गुस्सा हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे US allots 200 million dollar for gender fairness applications in Pakistan, मतलब कि जेंडर इक्वालिटी को प्रमोट करने के लिए, मेल फीमेल के बीच में समानता लाने के लिए यूएसए ने कहा है कि हम 200 मिलियन डॉलर देंगे पाकिस्तान को। अब अमेरिका में बहुत सारे लोग ये देखकर गुस्सा इसलिए हैं क्योंकि यूएसए ने पिछले साल पाकिस्तान को इस रीज़न की वजह से दिए थे 10 मिलियन डॉलर्स और अब ये अचानक से अमाउंट बढ़ाकर कर दिया है 200 मिलियन डॉलर। तो इसलिए यूएसए में कई जो इनके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं वो भी कह रहे हैं कि बहुत ही अजीब है, और जो नॉर्मल अमेरिकन्स हैं जिनकी पॉलिटिकल वॉइस है ट्विटर पे, वो भी कह रहे हैं कि जेंडर प्रोग्राम, वो भी पाकिस्तान जैसे देश में यूएसए के टैक्स मनी से, ये हम क्यों कर रहे हैं। और यहाँ पे आप देख पाओगे एक और आर्टिकल है, लोग बहुत ज़्यादा सार्कास्टिक टोन में कह रहे हैं कि इस प्रोग्राम से होगा क्या, पाकिस्तान को जो भी ये पैसा हम दे रहे हैं ये अपने यहाँ औरतों की स्थिति को इम्प्रूव करने में लगाएंगे या फिर और कुछ करने में लगा देंगे। और पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से आप अगर सोच कर देखें तो एक ऐसा देश जहां पर इनके यहाँ विदेशी मुद्रा भंडार खुद का कुछ बचा नहीं है, मुश्किल से 1-2 बिलियन डॉलर होगा, थोड़ा बहुत इन्होंने पैसा उधार लेकर अपने सेंट्रल बैंक में पार्क कर रखा है, जिससे ओवरऑल इनका जो विदेशी मुद्रा भंडार है ये 7 से लेकर 8 बिलियन डॉलर्स दिखे। उनके लिए ना 200 मिलियन कैश फ्री का पैसा, ये एक डूबते को तिनके के बराबर है। और अभी मैं बता रहा हूं ये शुरुआत है। साल 2023 में आप देखोगे, अनलेस मैं कहूंगा अनलेस एक बहुत ही बड़ा राइडर ये है कि इमरान खान पावर में ना आ जाए, ये मैं कहूंगा एक राइडर है। इस बात को अगर हम इग्नोर कर दें तो यूएस आराम से पाकिस्तान को कई बिलियंस ऑफ डॉलर्स देगा, लिटरली पाकिस्तान की इकोनॉमी को यूएस वापस खड़ा कर देगा। और ये पैसा अगर आप सोच रहे हैं कि कैसे आएंगे, तो यही बहाने से आएंगे कि विमेन एजुकेशन के लिए इतने ले लो, कुछ 500 मिलियन इसके ले लो, घूम फिर के ये पाकिस्तान को काफी हद तक सपोर्ट कर देंगे। और अगर यहाँ पे आपका क्वेश्चन है मगर ये सडनली कैसे हो गया और क्या ये हो चुका है, क्या ये डिसाइडेड है, क्या ये फाइनल है, तो इसका आंसर अभी के लिए नहीं। ये अभी के लिए 50% पास हो चुका है, मोस्ट प्रॉब्ली 50% हो ही जाएगा और ये 200 मिलियन डॉलर पाकिस्तान को मिल ही जाएंगे। क्योंकि यहाँ पे हुआ क्या है, जो बाइडन को आज के समय यूएसए की सरकार चलानी है, मगर जो बाइडन के पास पैसे कम पड़ रहे हैं, तो जो बाइडन ये चाहते हैं कि यूएसए के फेडरल रिजर्व से ये और पैसा निकाले, मगर फेडरल रिजर्व से पैसा डायरेक्टली निकाल नहीं सकते ये, उसके लिए इन्हें अपने पार्लियामेंट में जाकर लोकसभा, राज्यसभा, जो इनका अपर हाउस लोअर हाउस है, सेनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, वहां पर वोटिंग करवानी होगी और वहां पर एक स्पेंडिंग बिल पास करवाना होगा जिसमें पाकिस्तान की ये एड भी शामिल है। तो बेसिकली क्या है, जो बाइडन को यूएसए को चलाने के लिए चाहिए 1.7 ट्रिलियन डॉलर। जी हाँ, 1.7 ट्रिलियन यूएस डॉलर्स। और इसके लिए इन्होंने एक बिल हाल ही में यूएसए की राज्यसभा में पास करवा लिया है और अब एक दो दिन में इस पर वोटिंग हो जाएगी यूएसए के लोकसभा में। मगर कई लोग हैं जो जो बाइडन के इस प्रस्ताव के खिलाफ हैं। For example Elon Musk. Elon Musk ने कहा है कि 1.7 ट्रिलियन डॉलर वो भी सरकार चलाने के बीच में, ये आसानी है कि कोई यूएसए का बजट तय हो रहा है, ये तो बाइडन ने कहा कि बीच में ना थोड़ा सा खर्चा ज़्यादा हो रहा है, हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा पैसा चाहिए होगा, तो हमें 1.7 ट्रिलियन डॉलर और चाहिए, तो उसके लिए ये वापस जा रहे हैं यूएस गवर्नमेंट के पास। तो इलॉन मस्क ने तो रिसेंटली एक पोल करवाया कि बताओ कि ये 1.7 ट्रिलियन डॉलर जो बाइडन को मिलने चाहिए नहीं मिलने चाहिए, तो 70% से भी ऊपर लोगों ने कहा कि नहीं मिलने चाहिए। रीज़न ये है क्योंकि जो बाइडन के खर्चे अटपटे से हैं। कई यूएसए के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने पॉइंट आउट किया कि जो बाइडन खर्चना कहाँ पे चाहते हैं, ये चाहते हैं 47 बिलियन डॉलर यूक्रेन के लिए। कितने? 47 बिलियन डॉलर। अच्छे अच्छे कंट्रीज का इतना डिफेंस बजट नहीं होता जितना ये मांग रहे हैं यूक्रेन के लिए। और इतना ही नहीं है, यूएसए के कई राज्यों में यूएस गवर्नमेंट बनाएगी यूक्रेन इंडिपेंडेंस पार्क। अब ये क्यों किया जा रहा है राम जाने, मगर वॉशिंगटन डीसी में तो ये बिल्कुल तैयार है, इन्होंने जमीन भी इसके लिए एक्वायर कर ली है। और अब सरकार के पैसे से, मतलब टैक्स पेयर के पैसे से एक दूसरे कंट्री की इंडिपेंडेंस को सेलिब्रेट करने के लिए यूएसए पूरा पार्क बनाएगा और पार्क में मोस्ट प्रोबेबली ये मूर्ति भी लगाएंगे ज़ेलेंस्की की। खैर ये यूक्रेन वाले 47 बिलियन डॉलर अलग हो गए। उसके अलावा करीब 200-300 मिलियन डॉलर ये यहाँ पर खर्चेंगे यूएसए में रेसिज्म से लड़ने के लिए। अब लोग सर खुजा रहे हैं कि रेसिज्म से कैसे लड़ाई होगी, और कई सारे इनके बहुत सारे अटपटे खर्चे हैं, कुछ काम के भी खर्चे हैं, जैसे सड़कें बनानी है, रेलवे ट्रैक बनाने हैं, वो सब भी अपनी जगह है, मगर बहुत सारे खर्चे यहाँ पर ऐसे हैं। फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान को 200 मिलियन डॉलर का जो इनका पैकेज है, ये देखकर कई अमेरिकन गुस्सा है। वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान को ये अमाउंट आप क्यों दे रहे हो, हमें क्या परवाह। पहली बात तो कि पाकिस्तान जैसा देश अपने यहाँ औरतों को कैसे ट्रीट करता है, वो उनका सरदर्द है, वो देखेंगे। मगर यूएसए ने दो मुद्दे यहाँ पे उठाए हैं, यूएसए की गवर्नमेंट ने दो मुद्दे उठाए हैं। पहली बात तो ये कि पाकिस्तान में औरतों को right to inheritance and property नहीं है। मतलब कि मान लीजिए पाकिस्तान में एक परिवार है, वहाँ पर पेरेंट्स हैं, माँ बाप हो गए और उनके चार बच्चे हैं, तीन मेल हैं और एक फीमेल है। तो ज़्यादातर क्या होता है कि जो मेल बच्चे हैं यहाँ पर ब्रदर्स हो गए, यही प्रॉपर्टी वगैरह खुद अपने पास रख लेते हैं, जो यहाँ पर बहन थी उसके हाथ में कुछ जाता नहीं है। हालांकि पाकिस्तान ने रिसेंटली कुछ लॉज पास किए हैं जिससे औरत को भी कुछ मिले, मगर ग्राउंड रियलिटी पे कुछ इसका होता नहीं है। राइट टू इनहेरिटेंस में फीमेल को ज़्यादातर कुछ मिलता नहीं है। उसके अलावा फाइनेंशियल इंक्लूजन जो है पाकिस्तान में, वहाँ पर औरतें बहुत पीछे हैं। 30% से भी कम पाकिस्तान में औरतें हैं जिनका खुद का बैंक खाता है। ये एक बहुत ज़्यादा शॉकिंग नंबर है। कंपैरिजन के लिए मैं आपको बताऊं तो बीबीसी का डेटा ये है कि भारत में ऑलमोस्ट 80%, 79% आप कह लो, 79% महिलाएं हैं जिनका बैंक खाता है। और बाय द वे ये डेटा इन्होंने उठाया था 2019-20 20 के आसपास, अब 2023 शुरू होने वाला है, तो आप मान के चल लीजिए आराम से ये 79%, 85 या फिर 86 के आसपास भी पहुंच गया होगा। औरतें हमारे यहाँ बैंक अकाउंट्स को, क्रेडिट कार्ड को इस्तेमाल भी कर रही हैं, वो प्रॉपरली फाइनेंशियल सिस्टम में पार्टिसिपेशन भी कर रही हैं अपनी। वेरास पाकिस्तान में स्थिति बहुत ज़्यादा खराब है, तो यूएसए मानता है कि अगर पाकिस्तान में डेमोक्रेसी, फ्रीडम ऑफ स्पीच, जो वेस्टर्न कंट्रीज की वैल्यूज ये कहते हैं वो प्रमोट करनी है ना, तो औरतों को सपोर्ट करना होगा। औरतों के पास अगर अधिकार होंगे, औरतों के पास एजुकेशन होगी, औरतों के पास अगर बैंक अकाउंट होंगे, तो पाकिस्तान रातों रात अफगानिस्तान जैसा देश नहीं बनेगा, यहाँ पे थोड़ी बहुत स्थिरता बनी रहेगी। अब देखो, ये तो यूएस गवर्नमेंट का स्टांस वैसे रहता है कि इस, इस वजह से ये लोग दे रहे हैं पैसा पाकिस्तान को, बट इन रियलिटी ये सारा अमाउंट ना ये जाएगा पाकिस्तान आर्मी के जनरल्स की पॉकेट में। जो भी बाजवा रिटायर हुए, आपने देखा कि वन बिलियन डॉलर इनकी जो बेटी थी उसकी नेटवर्थ है, इनकी खुद की बहुत सारी प्रॉपर्टीज थी यूएस में और जगह, तो ये सब पैसा आया कहाँ से? ऑब्वियसली करप्शन किया होगा, नहीं तो पाकिस्तानी आर्मी में इतनी सैलरी मिलती नहीं आदमी को कि वो बिलियनियर बन जाए। और इस बारे में हार्वर्ड कैनेडी लॉ स्कूल ने ना एक प्रॉपर रिसर्च करी थी साल 2009 में। इसमें बताया गया कि यूएस एड टू पाकिस्तान है ना, जो जो यूएस टैक्स पेयर्स का पैसा जाता है, ये सारा पैसा आप कह लीजिए घूस के रूप में जाएगा पाकिस्तानी आर्मी के पास। अब इस घूस का ये लोग क्या करेंगे? I assume Pakistan में इलेक्शन आने वाले हैं, तो इमरान खान को पावर से दूर रखा जाएगा मे बी, या और तरीके से यूएसए को जो भी काम निकलवाना है पाकिस्तान से, इस एड से ये लोग निकलवा सकते हैं, क्योंकि अगेन यूएसए भी मूर्ख नहीं है, उनको भी पता है कि ऑन रिकॉर्ड ये पैसा किस लिए दे रहे हैं, अंत में ये पैसा जाएगा कहाँ पर। और ये अज्यूम मत कर लेना कि मैंने आपको 2009 का आर्टिकल दिखाया है तो ये 2022 में एप्लीकेबल नहीं होगा, 2022 में भी 100% एप्लीकेबल है। अभी रिसेंटली हमने देखा पाकिस्तान को बहुत सारी फॉरेन एड मिली बाढ़ की वजह से, इनके यहाँ बाढ़ में बहुत लोग मारे गए, नुकसान हुआ, दुनिया भर में कई देशों ने दो मिलियन पाँच मिलियन करके थोड़ा बहुत पैसा पाकिस्तान के लिए इकट्ठा कर लिया। उसमें भी हमने देखा कि इनके पॉलिटिशियंस, इनके आर्मी जनरल ने बड़े स्केल पर करप्शन किया है। तो कहीं ना कहीं देखिए यूएसए में इनकी जनता सवाल तो उठाएगी कि हमारी सरकार क्या हमें मूर्ख समझती है कि हमें ओपनली बताया जा रहा है कि आपका दिया हुआ टैक्स पेयर मनी ना हम पाकिस्तान को पकड़ा देंगे और इसके बदले में वहां पे औरतों का कल्याण होगा, कुछ कल्याण तो होने नहीं वाला। फिर यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा इशू ये भी आता है, ये बात कई अमेरिकन ने रेस करी है कि पाकिस्तान तो एक बहुत ही बड़ा सपोर्टर है अफगानिस्तान तालिबान का। जब यूएसए की हार हुई थी अफगानिस्तान में, यूएस फोर्सेस को छोड़ना पड़ा अफगानिस्तान, फिर तालिबान ने टेक ओवर कर लिया अफगानिस्तान पर। वो कौन सा कंट्री था जहां पर सबसे ज्यादा सेलिब्रेट किया जा रहा था? वो कंट्री था पाकिस्तान। तो Pakistan being a huge supporter of Afghan Taliban, हम आज के समय देख रहे हैं कि अफगान तालिबान ने तो औरतों की एजुकेशन को बिल्कुल बैन कर दिया है अपनी यूनिवर्सिटीज़ में। यहाँ पर आप देख पाओगे, इस पर बनी है दुनिया भर में न्यूज़ कि तालिबान ने विमेन को यूनिवर्सिटीज से बिल्कुल बैन कर दिया है। और तालिबान के इस निर्णय को लेकर ऋषि सुनाक, उसके अलावा दुनिया भर में वेरियस जो वर्ल्ड लीडर्स हैं, सबने आलोचना करी है। ऋषि सुनाक तो ये कहते हैं कि मैं खुद एक पिता हूँ, मेरी बेटियां हैं, मैं इमेजिन नहीं कर सकता एक ऐसी दुनिया जहां पर उनको एजुकेशन ना दी जाए। जो विमेन है अफगानिस्तान में वो डिजर्व करती है कि उनको एजुकेशन मिले। और ये आगे ये भी ऐड करते हैं कि मैं उम्मीद करता हूं कि दुनिया देख रही है कि तालिबान क्या कर रहा है आज के समय। और सेम स्टेटमेंट आपको दिखेगी जर्मनी से, वेरियस और कंट्रीज से। तो ये भी एक बहुत ही एक बेसिक क्वेश्चन यूएसए को खुद को पूछना होगा कि जिस कंट्री को पैसा दे रहे हैं जेंडर इक्वालिटी के नाम पर, यही कंट्री बहुत बड़ा सपोर्टर है अफगान तालिबान का जो ये सब कर रहा है, तो यूएसए दुनिया को भी क्या मैसेज सेंड कर रहा है। I think इससे अच्छा होता है यूएसए डायरेक्टली बोल देता कि ये पैसा ये दे रहे हैं पाकिस्तान को, फ्री का पैसा है, पाकिस्तान जो चाहे करना है इसका कर ले। ये जो यहाँ पर आप कह लीजिए इसको टैग दे दिया गया है ना कि विमेन एजुकेशन के लिए दिया जा रहा है, जेंडर इक्वालिटी के लिए पैसा दे रहे हैं, इससे जो मेन कॉज है ना ये, उसको भी झटका लगता है। और हाँ, फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे एसएससी, upsc, बैंक, Unacademy के क्वालिटी कोर्सेज अवेलेबल हैं। इन कोर्सेज से आप घर बैठ के इन एग्जाम की तैयारी कर पाएंगे। सिंपली आपको यहाँ पर करना क्या है, कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पर पिन कमेंट में आपको मिलेंगे लिंक एसएससी, upsc, बैंक के। फॉर एग्जाम्पल लेट से आप परचेज करना चाहते हैं upsc का कोर्स, तो upsc पे करिए क्लिक और फिर आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। यहाँ पे आपको क्लिक करना है प्लस पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy के कोर्सेज। अगर मान लीजिए आपको छः महीने का कोर्स परचेज करना है, ये भी आप कर सकते हैं, मगर मैं आपको सजेस्ट करूंगा अभी एक ऑफर चल रहा है 18 महीने के कोर्स पर। 18 महीने का कोर्स आप अगर परचेज करते हैं तो 3 महीने आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे, ऑटोमेटिकली आपका कोर्स बन जाएगा 21 महीने का। तो ये कोर्स आप कर सकते हैं परचेज, मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की जरूरत नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड डालिए PD10 और अपने आप आप देखोगे प्राइसेस गिरना शुरू हो जाएंगे। The prices will start falling, so use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये वीडियो का thank you for listening and as always God bless you all.